हाय हेलो नमस्कार, आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं एक और बार Student Farmayish पे। दोस्तों आ, समय कितना जल्दी चले जाता है। हम कुछ ही आ, दिन पहले हम डिस्कशन कर रहे थे कि SBI Clerk का एडमिट कार्ड कब आएगा। एडमिट कार्ड आया, एडमिट कार्ड रिलीज होने के बाद एग्जाम्स भी हुए, पहला दिन खत्म हुआ, दूसरा, तीसरा, चौथा, और हमने जो है डिटेल्ड एनालिसिस भी किया कि एग्जाम का लेवल किस प्रकार का था। तो सारी चीज़ें हो चुकी है और जैन के मिड तक भी हम पहुंच चुके हैं। दोस्तों, जो आपने सुना होगा, जो आ, बातें अभी चल रही है कि फैब ट्वेंटी फिफ्थ को SBI Clerk का मेंस एग्जामिनेशन हो सकता है, और ये सच में अगर ऐसा है और अगर फैब ट्वेंटी फिफ्थ को एग्जामिनेशन होना है तो फिर देखिए दोस्तों, ये समय भी बहुत जल्दी चला जाएगा। फैब ट्वेंटी फिफ्थ तक हम बहुत जल्दी पहुंच जाएंगे। तो रिजल्ट कब आएगा? Because ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो हमको मोटिवेशन देता है कि हम आगे की पढ़ाई किस प्रकार से करें, और रिजल्ट आ जाता है तो पढ़ाई जो है वो दुगना रफ्तार में हो जाती है। लेकिन फिलहाल का जो क्वेश्चन है लोगों का कि रिजल्ट कब आएगा, देखिए दोस्तों, रिजल्ट जैन में तो नहीं आएगा मेरे हिसाब से, फैब में भी आएगा तो सात आठ दस तारीख तक आ सकता है, क्योंकि अगर फैब पच्चीस को कहा जा रहा है एग्जामिनेशन है तो ठीक दस से बारह दिन पहले ही आपको जो है अनाउंस कर दी जा सकती है। ठीक है, तो मेरा सवाल आप लोगों से है कि आप फैब दस तक करोगे क्या? करोगे क्या बताइए ना, कुछ दिख रहा है आपको करने का? तो इसी चीज के लिए मैं बोल रहा हूं, आपके पास अभी कोई एग्जाम नहीं है, ठीक है, तो आप इसमें लग जाइए दोस्तों कि हमको मेंस की तैयारी कैसी करनी है, हम मेंस के लिए कितना प्रिपेयर हो सकते हैं। अभी तो आईबीपीएस पीओ मेंस का भी रिजल्ट नहीं आया है, ये एक्सपेक्टेड है कि रिजल्ट जल्दी आएगा, फाइव में इंटरव्यू करवाएंगे, मार्च का एक आध ब्रेक रहेगा और अप्रैल में फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। तो अभी इतनी ऑक्यूपेंसी आपके पास नहीं है, माइंड जो है वो खाली बैठ सकता है, जो कि बड़ा खराब चीज हो सकता है, इसलिए आपको पढ़ाई पे ध्यान देना चाहिए। और रिजल्ट का इंतजार करोगे that means आप मेंस के ठीक दस दिन पहले का इंतजार कर रहे हो, ठीक है, तब तक आप कितने प्रिपेयर्ड हो आप ये समझ लो, ठीक है। बाकी किस प्रकार से प्रिपरेशन करनी है, किस तरीके से करनी है, इसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगा। लेकिन मैं आप सभी को बोलना चाहता हूं दोस्तों, करंट अफेयर्स मेंस में बहुत इंपॉर्टेंट रखता है, सारी चीजें हो जानी चाहिए, करंट अफेयर्स आपके कंप्लीट हो जाना चाहिए। इस चीज के लिए दोस्तों स्पेशली करंट अफेयर्स के लिए गाइडली वालों ने एक पैकेज लॉन्च किया है, <clears throat> जो आप लोगों ने सुना होगा, optimum CA quiz, smart quiz. तो डिटेल एनालिसिस है, आप अटेम्प्ट करिए। पेपर खराब होता है मान लीजिए आपका, यानी मॉक टेस्ट की बात कर रहा हूं, री अटेम्प्ट करिए, पढ़िए, डिटेल नोट्स पढ़िए, पढ़ेंगे तो ना कॉन्फिडेंस ऑटोमेटिक आता है, ठीक है। तो जो भी आपको प्राइस दिख रहा होगा उस प्राइस में मत खरीदीजिएगा, मेरा कूपन कोड लगा दीजिएगा SFY12 और आपको और एक्स्ट्रा बारह परसेंट ऑफ दिख जाएगा। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ देता हूं, जाइए फटाक से खरीदीजिए और प्रिपरेशन में लग जाइए। नमस्कार।